तो स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे एक और नई वीडियो में। और आज की इस वीडियो में मैं आपको लेकर आ गया हूँ Shankar's international dolls museum, जहाँ पे आप दुनिया भर की डॉल्स देख सकते हैं। तो मैं आपकी सारी जानकारी आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, सारी डॉल्स आपके आके दिखाने वाला हूँ, इस जगह का पूरा फुल tour देने वाला हूँ। साथ ही साथ यहाँ की ticket price, timing, location, सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। तो ये सब जानने के लिए आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, दिल्ली एनसीआर में घूमने की नई और यूनिक जगह के बारे में जानने के लिए। तो गाइस हम आ गए हैं Shankar's international dolls museum और इसकी लोकेशन ये ITO के गेट नंबर 4 के पास में है, मेट्रो स्टेशन के। और बाकी ये सामने है bahadur shah zafar marg और ये museum central bank Nehru house के पास में है। ये children's book trust की बिल्डिंग है, उनमें से कुछ floor Shankar's international doll museum के हैं। और यहाँ पे आपको ना सिर्फ India की डॉल्स, यहाँ पे आपको दुनिया भर की डॉल्स देखने को मिलेंगे। तो इस museum की जो पार्किंग है वो थोड़ा सा आगे जाके आपको दिख जाएगी। MCD parking वहाँ सामने है। 20 रुपये मेरे टू व्हीलर के लगे थे, बाकी फोर व्हीलर का पता नहीं। ये वाली तो स्टाफ की पार्किंग है। तो चलिए अंदर चलते हैं इस museum का। Shankar's international dolls museum में टाइमिंग लिखी हुई है सुबह 10 बजे से लेकर 6 बजे तक, मंडे के दिन बंद रहता है। और जो बुकिंग होती है टिकट्स की वो 5:30 बजे बंद हो जाती है। टिकट आप यहाँ के काउंटर से ले सकते हैं। रेट लिखे हैं 30 रुपये पर पर्सन, 12 रुपये पर चाइल्ड, और अगर आप 20 से ज़्यादा लोगों के ग्रुप में आते हैं तो 6 रुपये लगेंगे आप। ज़्यादा महंगे टिकट नहीं है। बहुत ज़्यादा डॉल देखने को मिल जाएंगे अलग अलग कंट्रीज़ के। फर्स्ट फ्लोर पे हम आ गए। स्टार्टिंग में सेल्फी पॉइंट सा बनाया हुआ है, फ़ोटो क्लिक करवा सकते हैं डॉल्स के साथ। यहाँ से निकल गए। Children's book trust, इसके पीछे से ना मुंह निकाल के अपनी फ़ोटो ले सकते हैं। ये वर्ल्ड का मैप बना हुआ है यहाँ पे, कि कहने का मतलब कि इंटरनेशनल डॉल्स आपको देखने को मिलेंगी हर तरफ से। ये वाली डॉल सेल के लिए हैं, ख़रीद भी सकते हैं। कथकली के डॉल है। यहाँ लिखा है कि Shankar international museum में सबसे बड़ा कॉस्ट्यूम डॉल्स का कलेक्शन है पूरी दुनिया में। सब दिखाएंगे आपको अंदर जाके। स्टार्टिंग में देखिए, नमस्ते, छोटी से लेके बड़ी हर टाइप की डॉल देखने को मिल जाएगी। फॉरेन डॉल्स मिक्स्ड, यहाँ लिखा है विभिन्न विदेशी गुड़िया। खासकर बच्चों के लिए काफ़ी अच्छी जगह है विजिट करने के लिए Shankar international doll museum. काफ़ी बारीकी से काम किया हुआ है यहाँ पर।
दुनिया भर की डॉल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। कितनी बड़ी बड़ी देखो, हाथ से ऊपर से कंट्रोल करते थे ना डॉल को, तो ये उस टाइप की डॉल है। मूव भी कर सकते हैं जिस हिसाब से आप चाहते हैं। ये तमिलनाडु की डॉल्स हैं, देखिए मूव भी कर रही हैं। कथकली जो सिर है ना कैसे हिल रहे हैं। ये डांडी मार्च की डॉल्स है सारी। सबसे आगे महात्मा गांधी जी, सारे उनको फॉलो करने। इंडोनेशिया की डॉल है,
बाद में तो ये भी खा लेंगे। ये तो ज्वेलरी है ना? सच में ज्वेलरी है। तुमको क्या क्या ऑर्डर करना अपने घर पे?
डॉल्स साउथ कोरियन डॉल्स हैं, साउथ कोरिया। ये सारी रशिया की डॉल्स हैं, गोरी गोरी। सारी साउथ अमेरिकन डॉल्स हैं, पेरू की। कई अलग राज्य की डॉल्स है, छत्तीसगढ़ की डॉल्स हैं सारी। बड़ी बारीकी से देखने वाली चीज़ें हैं। कर्नाटक की, पंजाब के डॉल्स देखें, श्री गुरु ग्रंथ साहब जी।
ये डांस कर।
तो शंकर जी को डॉल्स कलेक्ट करने का काफ़ी शौक़ होता था और जब भी वो बाहर जाते थे तो कॉस्ट्यूम डॉल्स खासकर कलेक्ट करते थे। जब ये बिल्डिंग बनी थी children's book trust की, तो तब डिसाइड किया गया था कि एक हिस्सा dolls museum के लिए भी बनाया जाए। और तब स्टार्टिंग टाइम में 1000 डॉल्स होती थी और अब के टाइम यहाँ पे 7000 से भी ज़्यादा एग्जिबिट्स हैं, 85 कंट्री से ज़्यादा। तो इस museum के एक्चुअली दो हिस्से हैं, उसमें आपको एक सेक्शन में यूरोपियन कंट्री दिखेंगी जैसे UK, USA, Australia, New Zealand और Commonwealth of Independent States, और बाकी वाले सेक्शन में आपको Asian countries, Middle East, Africa और India दिखेंगे। तो हम Shankar international dolls museum के बाहर आ चुके हैं और मैंने देखा अंदर फ़ोटोग्राफी और वीडियोग्राफी अलाउ नहीं करी, तो बड़ा चैलेंजिंग था मेरे लिए थोड़ी सी फ़ोटो वगैरह लेना। उन्होंने डील करवाई और फिर मैंने थोड़ी सी मतलब रीस्टोर करके आपको दिखा रहा हूँ। थोड़ी सी बहुत ज़्यादा मतलब स्ट्रिक्टनेस है, हर तरफ कैमरे हैं, इसलिए मैं आपके लिए ज़्यादा फुटेज ले नहीं पाया। वैसे ना अंदर आपको अलग अलग टाइप की डॉल दिखेंगे। मेरे हिसाब से बच्चों के साथ आने के लिए अच्छी जगह है, बट यहाँ ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा आपको। I think आधा घंटे में आप सारी डॉल्स वगैरह देख लेंगे। छोटी डॉल्स भी हैं, बड़ी डॉल्स भी हैं, कुछ कुछ हिलती भी हैं। ओवरऑल मैं कहूँगा कि ठीक ठाक एक्सपीरियंस था, बट जिनको इंटरेस्ट है ऐसे डॉल्स में और ख़ासकर जो छोटे बच्चे हैं, तो मेरे हिसाब से उनके लिए काफ़ी अच्छी ये जगह है। अंदर बाहर का खाना लेके जाना और ड्रिंक्स वगैरह भी अलाउड नहीं है, बट आसपास आपको यहाँ पे कई ITO के आसपास कई खाने पीने के रेस्टोरेंट्स वगैरह मिल जाएंगे, स्नैक पॉइंट्स वगैरह मिल जाएंगे। तो ये सब मैंने आपको बताना था। मैं सोच रहा था कि ये museum आपको दिखा दूँ, तो मैंने आपको थोड़ा बहुत दिखा दिया जो भी दिखा सकता था। बाकी ऐसी और वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें अगर आपने नहीं किया तो।